बड़ी अपडेट जो आज सावन के पवित्र महीने का आज आखिरी सोमवार है, शिव मंदिरों में आस्था का जन सैलाब उमड़ा है। शिवालयों में श्रद्धालुओं का तांता लगा है। मंदिरों में हर हर महादेव के जयघोष गूंज रही है। आज सावन का आखिरी सोमवार है और इसके साथ ही आपको बताते चले कि मंदिरों में, शिवालयों में भारी भीड़ देखने को मिल रही है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर पहुंच रहे हैं शिवालयों में बाबा के दर्शन के लिए। इस वक्त की बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से देखिए कि बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं, उस हिसाब से यहाँ पर जो व्यवस्था है वो भी रखी गई है, पुलिस प्रशासन ने तैनात किया गया है। तो मंदिर में हर हर महादेव की जय घोष की गूंज सुनाई दे रही है। पवित्र महीने का आज आखिरी सोमवार है, सावन का शिव मंदिरों में आस्था का जन सैलाब उमड़ा है। बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है। यहाँ पर श्रद्धालु बाबा के दर्शन पूजन के लिए पहुंच रहे हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी ललित कांडपाल लाइव जुड़े हुए हैं और ज्यादा जानकारी लेंगे। ललित, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, मंदिरों का क्या यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि आज सावन का आखिरी सोमवार है जिस बीच बड़ी संख्या में श्रद्धालु शिवालयों में पहुंच रहे हैं।
आ, बिल्कुल, देखिए इस सावन, इस महीने जो, इस साल जो सावन आया, उस सावन की सबसे खास बात ये रही कि इस सावन की शुरुआत भी सोमवार से हुई और अब जो है आज समापन भी पूर्णिमा के साथ सोमवार के साथ ही हो रहा है।
जी।
आज जो है सुबह से ही मंदिरों में भारी भीड़ है। गाजियाबाद के दूधेश्वर नाथ मंदिर जो कि काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है, इसके अलावा गौरी शंकर मंदिर, चांदनी चौक का गौरी शंकर मंदिर, इसके अलावा झंडे वाला मंदिर और कई सारे बड़े मंदिरों में बड़ी संख्या में श्रद्धालु सुबह से ही पहुंच रहे हैं और लगातार जो है अपने जलाभिषेक करके महादेव को प्रसन्न करना चाह रहे हैं। आज क्योंकि पूर्णिमा है इसलिए आज रक्षाबंधन भी मनाया जा रहा है और रक्षाबंधन को लेकर भी क्योंकि भाई और बहन के प्रेम का ये प्रतीक होता है रक्षा सूत्र, तो उसको लेकर जो है सावन का महीना भी जाना जाता है और आज ही के दिन जब सावन समाप्त तो होता है उसी दिन ये रक्षाबंधन का पावन पर्व मनाया जाता है। कई विद्वानों का ये मानना है कि आज डेढ़ बजे के बाद रक्षाबंधन का मुहूर्त है जो कि शाम को सूर्यास्त तक रहेगा, लेकिन उसके बाद पौने सात बजे से लेकर रात को नौ, साढ़े नौ बजे तक भी आप रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो आज सावन का आखिरी सोमवार है।
जी।
कहा जाता है कि अगर आज के दिन में भगवान शंकर का अलग-अलग चीज़ों से जलाभिषेक किया जाए तो अलग-अलग मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अगर आपके पास धन चाहते हैं तो धन को लेकर भी कहा गया है कि आप जलाभिषेक कर सकते हैं। आप अगर ज्ञान, बुद्धि, सद्बुद्धि, सद्विचार दूसरी चीज़ें चाहते हैं तो उसको लेकर जलाभिषेक कर सकते हैं। तो आज का सोमवार का दिन काफ़ी अहम है और कहा जाता है कि आज के दिन अगर उपवास किया जाए तो और भगवान शंकर की आराधना की जाए तो निश्चित तौर से वो मनोकामना को पूर्ण करते हैं। जी जय।
बिल्कुल ललित, क्योंकि आज आखिरी सोमवार भी है, रक्षाबंधन का पर्व भी है, इसको लेकर श्रद्धालुओं में काफी ज्यादा उत्साह भी नजर आ रहा है। अगर हम मंदिरों को इस बीच बात कर ले, क्योंकि बड़ी संख्या में आज श्रद्धालु बाबा के दर्शन पूजन के लिए पहुंच रहे हैं, शिवालयों में ओम नमः शिवाय की गूंज सुनाई दे रही है। इस बीच अगर व्यवस्थाओं की बात कर ले तो क्या कुछ वहां पर व्यवस्थाएं रखी गई हैं?
देखिए, क्योंकि आज दो चीज़ें हो गई हैं जया, एक तो सावन का आखिरी सोमवार हो गया है और दूसरा रक्षाबंधन हो गया है, तो ऐसे में delhi पुलिस के सामने आज जो है वो काफ़ी बड़ी चुनौती है।
जी।
हर राज्य की पुलिस, मैं कहूँ केवल delhi पुलिस नहीं, दिल्ली, यूपी, हरियाणा, आज सभी जगह में, नॉर्थ स्टेट, नॉर्थ india में लगभग सभी राज्यों में आज बड़े पैमाने पर बहनें अपने भाई को राखी बांधने के लिए जाती हैं। ऐसे में कई राज्यों में आज जो है महिलाओं के लिए यात्रा फ्री होती है। क्योंकि दिल्ली में पहले से ही महिलाओं के लिए यात्रा फ्री है तो इस बार उसका ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन वैसे कई राज्यों में ऐलान किया जाता है कि आज के दिन महिलाएं कहीं पर भी ट्रैवल करें तो उनके लिए यात्रा फ्री रहेगी। आ, बात रही सुरक्षा की, तो delhi पुलिस से लेकर हरियाणा, यूपी, इन सभी पुलिस पुलिस महकमों ने मंदिरों के आसपास की सुरक्षा को, प्रबंधन को तेज कर दिया है, दुरुस्त किया है। वहाँ पर पिकेट बढ़ा दी गई है। इसके अलावा प्रबंधन देखा जा रहा है मंदिर समिति के साथ, ताकि श्रद्धालुओं को ज़्यादा परेशानी ना हो। यातायात की एक बड़ी समस्या होती है, क्योंकि आज लोग अपनी गाड़ी लेकर अपने, क्योंकि महिलाएं अगर अपने बहन के वहाँ, सॉरी भाई के वहाँ जाती हैं, तो ऐसे में कई लोग अपनी गाड़ी लेकर निकलते हैं, तो उसमें यातायात भी अपने आप में एक बड़ा इशू होता है आज के दिन में, तो यातायात पुलिस भी ध्यान रख रही है। तो कई तरह स्तर पर इंतजाम किए गए हैं और सावन का आखिरी सोमवार सुरक्षा के दायरे में सफलतापूर्वक मनाए मना ले श्रद्धालु, रक्षाबंधन का त्यौहार बहनें मनाएं, भाई मनाएं, तो इसके लिए जो है सुरक्षा कर्मी भी पूरी तरह से तैयार हैं। जी।
जी, तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया आप।